सालों से बिना कारे कारेणी के काम कर रही भारत हाउसिंग सोसाइटी के हुए चुनाव भारत हाउसिंग सोसाइटी के चुनाव करी 15 साल बाद मंगलवार को हुए जिसमें 19 प्रत्याशियों ने अपना भाग गया आज माया बत्तान के बाद चुनाव अधिकारी ने मदगरना करवाई और परिणाम घोशित किये जसमें आजावर्ग से एक ही प्रत्याशी के फोर्म जमा होने की वज़े से कला तेचकरन चंद्रवन्शी को दीवी रोध निर्वाचित घोशित किया गया अब 11 जुन को अध्यक्षव पध्यक्ष के चुनाव होंगे रीटिनिंग अधिकारी रगुकर पिपलाज और मुकेश जोशी ने बताया चुनाव में आधित्यक खंडेलवाल को 100 वोट अहिल्याबाई को 100 रमिश चंद्र पैटिदार को 95 राजिंद्र प्रसाद व्यास को 95 सुनियना भाले को 93 महिशर्म लीना सोन केसरे को 91 राजिंद्र सिंग को सित्यासी वोट मिले जिन्हें चुनाव अधिकारी ने विजय घोशित किया सामाने महिला वर्ग में सजनी भाई ठाकूर वकविता जाधों को संचालक के पतपन निर्वाचित गोशित किया गया चुनाव होने के बाद अब संचालक मंदल का गठन कर सोसाइटी के तीविध्यों का संचालन हो सकेगा पिछले 15 साल से सहकारिता विभाग की ओर से सोसाइटी में प्रशासक नियुक्त किया हुआ था अब चुनाव होने से संचालक मंदल द्वारा सोसाइटी का संचालन किया जाएगा फिर हाले संक में इतना ही अगले अंक में आपसे होगी फिर मुलाकात नमस्कार